एवरीवन, कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं मेरे प्यारे व्यूअर्स। होप सब अच्छे होंगे, पॉजिटिव होंगे, अपने लाइफ में अच्छा कर रहे होंगे। आज की जो हमारी reading का टॉपिक है वो है कि आपको अपने जीवन में सच्चा प्यार क्यों नहीं मिलता। आ, क्या रीज़न है जो आप अपनी लाइफ में पॉजिटिव लोग, आप इतना पॉजिटिव हैं लेकिन आपकी लाइफ में लोग आपको पॉजिटिव नहीं मिलते, लोगों की एनर्जीज़ आपसे पॉजिटिव नहीं होती और आ, कहीं ना कहीं लोग कंपेयर बहुत ज़्यादा करते हैं आपसे, है ना। आप, आप नकारात्मक शक्तियों से घिरे रहते हैं। आज हम यही आ, देखने जा रहे हैं। जनरल कलेक्टिव reading है, timeless reading है, मे बी आपसे रेजोनेट करे, मे बी ना करे, रेजोनेट नहीं करती है तो इस वीडियो को जाने दें और नेक्स्ट वीडियो आपके लिए। और जब भी आप इस वीडियो को देख रहे होंगे, ये timeless reading है। इस तरह की general reading हमेशा timeless reading होती है। तो जब भी आप इस वीडियो को देख रहे होंगे, ये वीडियो कहीं ना कहीं आपसे तभी रेजोनेट कर रही होगी। तो हम देख लेते हैं कि ऐसा क्या है आपकी लाइफ में कि कभी भी आपको सच्चा प्यार नहीं मिलता, आप हमेशा दुख तकलीफ़ में ही अपना जीवन व्यतीत करते हैं। तो देख लेते हैं क्या है ऐसा। Changing the world, uh, judgment और ten of sword. Judgment और यहाँ पे आ गई टेन ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी। सच्चा प्यार, ओ, एक कार्ड और है, ये नहीं दिखा मुझे। I will check this. Okay, king of pentacles. बहुत एक दूसरे से जब एनर्जी मैच नहीं करती ना तो reading बड़ी कन्फ्लिक्ट वाली हो जाती है। reading ये दिखाती है कि हाँ, जीवन में संघर्ष बहुत किया है, एफर्ट्स अपनी तरफ से बहुत किए हैं, लेकिन जब लोग समझ ना पाए, है ना, लोग समझ ही नहीं पा रहे हैं कि चीज़ें क्या हैं, कैसी हैं, कौन सी चीज़ें लाइफ में अच्छी हैं, कौन सी बुरी हैं।
ये अस्तित्व की हमेशा लड़ाई रही है। एक तो आपकी, आप हमेशा अपनी डिग्निटी को, अपनी पावर को, अपनी कहीं ना कहीं जो आपकी लाइफ में चेंजेस आए हैं ना, बदलाव को आपने खुद ही एक्सेप्ट किया है, है ना। ये ऐसा क्यों है? क्योंकि आ, परिवर्तन बिल्कुल बात सच है कि संसार का नियम है, लेकिन आपने लोगों को बहुत ज़्यादा बदलते देखा है। कहते हैं ना कि इंसान को एक एक लेवल पे आके इंसान थक जाता है कि वो कुछ भी करता है, जब तक इंसान का अपना किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, जब तक इंसान का अपना आ, स्वार्थ है, जब तक इंसान की अपनी नीड है, जब तक उसे आपसे कुछ लेना है, तब तक वो आपके लगाव में रहता है। और जैसे ही कहीं ना कहीं आपकी एनर्जीज़ या आप उनसे कोई ऐसी चीज़ चाहते हैं अपनी लाइफ में, आप पॉजिटिविटी चाहते हैं अपनी लाइफ में, आप कोई ऐसी चीज़ें अपनी लाइफ में करना चाहते हैं जिससे आपको भी खुशी मिले, वो खुशी ये इंसान आपको नहीं दे पाते और फिर वहाँ से आपके जीवन का परिवर्तन शुरू हो जाता होगा। द वर्ल्ड, आप द वर्ल्ड का कार्ड आपको यहाँ ये नहीं कह रहा है दुनिया में हर लोग के साथ आप चले हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल, लेकिन जितने भी लोगों के साथ आपने जीवन बिताया है, जितने भी लोगों के साथ आपने एनर्जी को मैच करने की कोशिश की है, सारे के सारे लोग कहीं ना कहीं बदलाव की एनर्जी में रहे हैं, एक नेगेटिव एनर्जी में रहे हैं, है ना। कहते हैं कि अपना काम है तो आप उनके लिए बहुत अच्छे हैं, बहुत पॉजिटिव हैं, अपना मतलब नहीं है तो आप उनके लिए एक अनजानी दुनिया है, एक बेगानी दुनिया है, एक ऐसी एनर्जी है जो आपको ना समझना है उनको, जैसे कहते हैं ना किसी को कोई लेना देना ही नहीं है। आपसे उन लोगों को तब तक लेना देना है जब तक आप उनको कुछ दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे टेन ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी है। लोगों ने जख्म बहुत दिए हैं, पीठ पीछे वार बहुत किए हैं। उन लोगों को आप कभी, आपके साथ ऐसा हुआ होगा कि जो लोग जख्म दे रहे हैं, जो लोग पीठ पीछे वार कर रहे हैं, उन लोगों को कहीं ना कहीं आप पहचान नहीं पाए। जजमेंट की एनर्जी को मैं इसलिए नहीं कहूँगी कि न्याय मांगना और न्याय मिलना दोनों अलग चीज़ें हैं। अभी तक सिर्फ आप जजमेंट मांग रहे हैं, universe से प्रेयर कर रहे हैं, universe से ये प्रेयर कर रहे हैं कि मेरी लाइफ में भी कोई ऐसा हो जो मुझे समझे, मेरी लाइफ में भी कोई ऐसा हो जो मुझसे प्यार करे। अभी आप इस एनर्जी के भरोसे चल रहे हैं, लेकिन आपको वो चीज़ मिल नहीं रही है। दुनियादारी आपसे यहाँ पे ना आपके विचार और दुनिया के विचार शायद मैच नहीं हो रहे हैं। आपकी एनर्जी और जो भी आपके आसपास लोग हैं, क्योंकि वर्ल्ड की एनर्जी मतलब हम पूरी दुनिया के लोगों से तो रखते नहीं हैं, हमारे कुछ लोग हमारी दुनिया होते हैं। तो जो लोग आपकी दुनिया हैं, चाहे वो आपके पेरेंट्स हैं, चाहे वो आपके कलीग्स हैं, चाहे वो आपके पेरेंट्स हैं, है ना, उनसे हमेशा आपका कन्फ्लिक्ट बना रहता है। आप कितनी भी प्योरिटी के साथ चीज़ों को हैंडल करने की कोशिश कर लें, आप कितने भी दिल से चीज़ों को हैंडल करने की कोशिश कर लें, और आप क्योंकि इमोशनल हैं, आप बार बार जिसने आपको टेन ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी दी, देखिए ना आप लेटे हुए हैं और एक के बाद एक एक तलवारें आपके पीछे आई जा रही हैं, एक के बाद एक नेगेटिविटी आपकी लाइफ में आए जा रही है। आप चुपचाप उन चीज़ों को सहते जा रहे हैं ना, आप बदलाव लाने की कोशिश करते हैं, आपको एक और धोखा मिलता है। आप अपने जी, जीवन में प्रोग्रेस करने की कोशिश करते हैं, आपको धोखा मिलता है। यानी कि जैसे स्टेप बाय स्टेप ना सारे लोग एक ग्रुप बना के बैठ गए हैं, इसीलिए द वर्ल्ड कार्ड कार्ड है। द वर्ल्ड का कार्ड ये नहीं है कि दुनिया में जितने लोग हैं सब आपको धोखा दे रहे हैं। वर्ल्ड का कार्ड ये है कि आपकी दुनिया में जितने लोग हैं, आप एक पर भी ये नहीं कह सकते। कुछ लोग होते हैं ना आंख बंद करके, भाई मेरे जीवन में ये इंसान है जिस पे मैं भरोसा कर सकती हूँ, या जो आ, मेरी लाइफ में पॉजिटिविटी ला सकता है, या जो मेरी लाइफ में खुशियाँ ला सकता है, या जिससे मैं ये कह सकती हूँ जहाँ आंख बंद करके मैं भरोसा कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, वो एनर्जी आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं मिसिंग है। यानी कि आपके साथ जो लोग हैं ना, वो कहीं ना कहीं स्वार्थवश आपके साथ हैं। वो इसलिए आपके साथ नहीं है कि आप आ, उनकी लाइफ में कुछ पॉजिटिव करेंगे या आप उनकी लाइफ में कोई खुशियाँ लाएंगे, नहीं। आप आ, वो इसलिए आपके साथ हैं कि जब तक उनका काम बन रहा है तब तक ठीक है, जिस दिन काम नहीं बनेगा उस दिन वो आपको छोड़ देंगे, चले जाएंगे। अब आती है जजमेंट की एनर्जी। जजमेंट की एनर्जी क्या है कि न्याय आप ईश्वर से मांगते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो आपकी लैकिंग है ना लोगों को समझ ना पाने की, वो वो प्रॉब्लम है, है ना। लैकिंग आपकी क्या है कि आप लोगों को समझ नहीं पाते ना। आप जजमेंट तो मांग लेते हैं, लेकिन फिर से अगर जैसे मान लिया किसी आपको पता चल गया कि इस इंसान ने आपको धोखा दिया है, इस इंसान ने आपको जीवन में तनाव दिया है, इस इंसान ने आपकी लाइफ में नेगेटिविटी दी है, तो वो इंसान आपके साथ गलत कर रहा है, लेकिन फिर भी अगर उसको आप आपको उस इंसान को आपकी ज़रूरत है ना, तो वो इंसान आपके पास आएगा और आप उसको फिर से माफ़ कर देंगे और आप उसकी लाइफ में फिर से कहीं ना कहीं एक्टिव हो जाएंगे, आप उसकी फिर से हेल्प करेंगे। तो जब जजमेंट की एनर्जी पे हम बात करते हैं तो बात यहाँ पे बिल्कुल क्लियर सी इतनी सी निकल के आती है कि हमें जजमेंट्स की एनर्जी पे बात नहीं आ, समझ में आ रही है। आ, तो हमें ईश्वर से न्याय चाहिए किस चीज़ का? जब एक इंसान हमारे साथ गलत कर रहा है और हम उस इंसान को फिर से हेल्प कर रहे हैं, तो हम फिर न्याय किस बात का मांग रहे हैं? अगर आपके साथ किसी ने गलत कर दिया, आपकी लाइफ में कोई गलत इंसान आ गया और आप उसको बार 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 माफ़ किए जा रहे हैं, वो बार बार आपकी सॉरी स्वॉर्ड की एनर्जी कर रहा है, बार बार आपके अंदर आपको दर्द दे रहा है, तकलीफ दे रहा है, तो फिर आप उसी जगह उसी तलाश में क्यों लगे हुए हैं, है ना। सच्चे प्यार की तलाश है तो आपको अपनी तलाश बदलनी चाहिए, आपको अपने अंदर पॉजिटिव स्ट्रेंथ लानी चाहिए, आपके अपने अंदर खुशियाँ लानी चाहिए, वो आप नहीं कर पा रहे हैं। द वर्ल्ड की एनर्जी दो बार आ चुकी है, मैं इस कार्ड को यहीं पे रखूँगी। स्ट्रेस, पॉलिटिक्स, एग्जिस्टेंस, फाइटिंग। सबसे पहले मैं द वर्ल्ड की एनर्जी की बात करूं, आपके जो भी आसपास के लोग हैं, आपके जो भी नियर एंड डियर हैं, उनके लिए आपने अपने जीवन को बिल्कुल ऐसा कर लिया है कि आपको कुछ चाहिए ही नहीं जीवन में, है ना। आप उनके साथ रहना चाहते हैं और उसके लिए आपने बहुत ज़्यादा अपने जीवन में तनाव देखा है। यहाँ पे मैं ये नहीं कहूँगी कि आ, उन लोगों की बहुत ज़्यादा गलती है, गलती कहीं ना कहीं इसमें आपकी भी है। जब एक बार पता चल गया कि इंसान धोखा दे रहा है, दो बार पता चल गया इंसान धोखा दे रहा है, तीन बार पता चल गया इंसान नेगेटिव है, फिर आप उन्हीं लोगों को क्यों अपनी लाइफ में लाना चाहते हैं। इसीलिए मैंने जजमेंट की एनर्जी पे बात की। जब आप जजमेंट मांग रहे हैं और फिर वापस उन्हीं लोगों के पास जा रहे हैं, तो किस बात का जजमेंट आप चाह रहे हैं, किस बात की नेगेटिविटी आपकी लाइफ में है, किस बात की एक्सप्रेशन आपकी लाइफ में है। तो द वर्ल्ड की एनर्जी ये कह रही है कि आपके आसपास जो भी लोग हैं, जब आपको पता है कि वो स्ट्रेस दे रहे हैं, आप लोगों को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस मिला लोगों से, आपको लोगों ने, देखिए एयर की भी सेवन नंबर की एनर्जी है और फायर की भी सेवन नंबर की एनर्जी है। लोगों ने आपके जीवन में हद से ज़्यादा स्ट्रेस दिया है, है ना। पॉलिटिक्स खेली है, आपको ये दिखा के कि वो आपसे प्यार करते हैं, वो आपसे लगाव रखते हैं, उसका मिसयूज़ करना, है ना। तो आपके जीवन में अगर दो ही तरह की एनर्जी है कि या तो लोग आपको तनाव देते हैं या लोग आपके साथ पॉलिटिक्स करते हैं, अगर ये दोनों चीज़ें आपकी लाइफ में हैं तो फिर आप किस जजमेंट की अगर बात कर रहे हैं तो फिर जजमेंट आपको प्योरिटी के साथ चाहिए। प्योरिटी का यहाँ पे क्या मतलब है कि आप उन लोगों को बिल्कुल अपनी लाइफ में नो कह दीजिए। अब आप कहेंगे नो कहूँगा तो एग्जिस्टेंस की एनर्जी है, अभी भी तो एग्जिस्टेंस की एनर्जी है, अभी भी तो आप जिस भी चीज़ से गुजर रहे हैं, आपकी लाइफ में जो भी घटनाएँ घट रही हैं, आपकी लाइफ में जो भी चीज़ें हो रही हैं, वो कहीं ना कहीं आप एक ऐसे फेज़ में खड़े हुए हैं जहाँ आप और प्रकृति सिर्फ अकेले लड़ रही है, है ना।
आपके साथ पॉलिटिक्स हो रही है, आपके साथ स्ट्रेस हो रहा है, आपके आपके साथ लोग बदल रहे हैं, लोग आपको तनाव दे रहे हैं, लोग अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं, स्टेबिलिटी अपनी लाइफ में लेके आ रहे हैं, और आप क्या कर रहे हैं? आप सिर्फ कुदरत से न्याय मांग रहे हैं। और जब कुदरत न्याय करने पर आती है और वो लोग लौट के आपके पा-, पास वापस आते हैं, तो उसी कुदरत के न्याय में कहीं ना कहीं आप बाधा बनते हैं। क्यों बनते हैं? क्योंकि फिर आप पॉजिटिव भी आ, होना चाहते हैं, फिर आप एक ऐसी चीज़ भी करना चाहते हैं जो अपनी लाइफ में आपको कहीं ना कहीं आपके कर्मा में ना जुड़े। क्योंकि मैं ये देख पा रही हूँ कि आपको कर्मा की थ्योरी पे कहीं ना कहीं बहुत बिलीव है, इसीलिए आप उन लोगों को माफ़ भी कर देते हैं, उन लोगों को अपनी लाइफ में स्ट्रेंथ भी दे देते हैं, उन लोगों को जैसे कोई आपके पास आता है तो आप उसको सही गाइड करते हैं जिससे उसको ताकत मिलती है, और कई बार वो ताकत फिर आप ही के विरुद्ध काम होते, आती है, है ना। वो लोग फिर आप ही के विरुद्ध वो काम करते हैं। फाइटिंग की एनर्जी है, अपने आप को कवर करना, अपने आप को नेगेटिव ना होने देना, लेकिन दुखी तो आप हैं। आप, आप जिन लोगों से हटना चाह रहे हैं, जिन लोगों से बचना चाह रहे हैं, वही लोग आपको दुखी कर रहे हैं, वही लोग आपको परेशान कर रहे हैं। उन्हीं लोगों की एनर्जी कहीं ना कहीं आपके ऑरा में एंटर कर चुकी है। लोग झगड़ा किसी और बात पे करते हैं, लोग नेगेटिव किसी और बात पे होते हैं, और कहीं ना कहीं आप टारगेट बन जाते हैं, है ना, नेगेटिविटी के आ, या आ, किसी भी ऐसी एनर्जी के आप टारगेट बन जाते हैं जो आ, आपने किया ही नहीं। कहते हैं ना रिश्तों में शिकार बन जाना, तो प्यार मिलना तो दूर की बात, तनाव आपकी लाइफ में उससे कहीं ज़्यादा हो जाता है। प्यार तो आपको मिलना है ही नहीं, है ना, प्यार तो कहीं ना कहीं है ही नहीं आपकी लाइफ में। आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं तनाव हो जाता है, आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं नेगेटिविटी हो जाती है, एग्जिस्टेंस की एनर्जी आ जाती है, फाइटिंग की एनर्जी आ जाती है। लोग खुद ही आपसे नेगेटिव बात बोलेंगे और फिर खुद ही लड़ना शुरू कर देंगे। आप इमोशनल लेवल पे फाइट कर रहे हैं, वो मेंटल लेवल पे फाइट कर रहे हैं, है ना। लोग आपके साथ खेल खेल रहे हैं, दिखावा कर रहे हैं, और आप अपने आप को सिर्फ प्रोटेक्ट कर रहे हैं। और ज़्यादा क्या होता है, जब बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं कुदरत से आ, एक ऐसी चीज़ मांगने लग जाते हैं, कुदरत से ऐसा आ, मांगने लग जाते हैं कि मैं इस दुनिया से कहीं ना कहीं अलग हो जाऊं, या मैं आ, होता है ना ट्रांस में चले जाना, यानी कि मेडिटेशन बहुत ज़्यादा कर लेने लेना, लोगों से दूर हटना, लोगों के साथ एनर्जी मैच ना करना, ये वाली चीज़ें आपकी लाइफ में होनी शुरू हो गई हैं। देखिए एक तरह से पॉजिटिव चीज़ भी है, लेकिन जब हम सामाजिक प्राणी हैं तो हमें समाज में रह के ही चीज़ें करनी पड़ती हैं। तो यहाँ पे आपके लिए चीज़ निकल के आई है इनर वॉइस। बहुत दिन से आपका मन हो सकता है आपको कुछ कहने की कोशिश कर रहा हो, आपका मन आपको कुछ बताने की कोशिश कर रहा हो कि ये रास्ता सही है, ये गलत है, इस पे आपको चलना चाहिए या इस पे नहीं चलना चाहिए। तो आपको अपने दिल और दिमाग को, क्योंकि कुछ रास्ते मुझे यहाँ पे ओपन होते हुए नज़र आ रहे हैं। फिश की एनर्जी है, माइंड को बंद कर दिया है और सिर्फ आप मन से सोच रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ ऐसी एनर्जीज़ हैं जो आपको कहीं ना कहीं दिल और दिमाग का बैलेंस रखने की ज़रूरत है, है ना। दिल और दिमाग का अगर आप बैलेंस रखते हैं तो आप सही रास्ते पे जा सकते हैं, तो आप सही चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं, सही आप अपनी लाइफ में अप्लाई चीज़ें कर सकते हैं। अवेयरनेस, अब से जिसने भी आपका दिल दुखाया है, जिसने भी आपका दिल तोड़ा है, या आपके मन में जो भी विरुद्ध आपके षड्यंत्र रचे हैं, आपको उन लोगों के बारे में पता है, है ना। उन लोगों के बारे में कहीं ना कहीं आप बहुत अच्छे से जानते हैं और आप ये बहुत अच्छे से जानते हैं कि आपको उन लोगों में आ, क्या चीज़ नेगेटिव है और क्या चीज़ पॉजिटिव है। बस आपको ये गिल्ट सता रहा है कि आप बार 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 उन लोगों को माफ़ कर देते हैं, सब कुछ जानते बूझते भी आप, क्योंकि उनके प्रति डिवोटी हैं, है ना। आप कहीं ना कहीं उन ये समझ नहीं पा रहे हैं कि ये लोग भी मेरे साथ परेशानी कर सकते हैं, ये लोग भी मेरे साथ कहीं ना कहीं गलत कर सकते हैं, या इन्होंने मेरे साथ गलत किया तो क्यों किया। यहाँ पे गिल्ट की जो एनर्जी है ना, वो आपको अच्छे से ये बता रही है, अवेयरनेस की एनर्जी आपको बहुत अच्छे से ये बता रही है कि आप अपनी लाइफ में आ, उन चीज़ों से ऊपर उठिए, वरना जो स्ट्रेस, गिल्ट और पॉलिटिक्स की एनर्जी निकल के यहाँ पे आ रही है ना, वो कहीं ना कहीं आपके जीवन को ख़राब कर रही है, आपको प्रोग्रेस में बाधा बन रही है, आपको आगे बढ़ने से रोक रही है। और आपको इन्हीं चीज़ों से बचना है, इन्हीं चीज़ों से आपको लाइफ में निकलना पड़ेगा। नहीं तो ये जो गिल्ट की एनर्जी है, आपको देखिए कोई प्यार तो करेगा नहीं, दुख तकलीफ से आपका जीवन भरा हुआ है। मन को बैलेंस करने की आपको ज़रूरत है। अगर इतनी सारी नेगेटिव एनर्जीज, मैं नेगेटिव इसलिए कह रही हूँ कि अब वो आपके अंदर घर कर गई है, है ना। किसी ने तनाव दिया, आपने अपने अंदर रख लिया, किसी ने कुछ गलत बोला, वो आपने अपने मन में रख लिया, वो सब कुछ ना इकट्ठा हो गया यहाँ पे, और वो एक ऐसा प्रेशर बन गया आपके दिमाग में जिसको आप रिजॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, जिसको आप समझ नहीं पा रहे हैं कि मुझे इस एनर्जी में क्या करना चाहिए, इस जीवन में मुझे कैसे आगे बढ़ना चाहिए। अगर आप इस तरह की चीज़ों को अपनी लाइफ में और अधिक आने देंगे तो ये जो गिल्ट की सिचुएशन है ये कहीं ना कहीं मेंटल स्ट्रेस का रूप ले लेगी। तो आपको जीवन में प्यार नहीं मिला, हमेशा तनाव मिला, लोगों ने आपके जीवन में आपकी पीठ पीछे आपके छुरे घोंपे, वो बिल्कुल देखिए वो आपके वश में नहीं है, है ना। वो हमारे साथ कोई क्या कर जाता है वो हमारे वश में नहीं होता, लेकिन हमारे वश में एक चीज़ ज़रूर होती है कि जब कोई हमारे साथ कुछ कर रहा है तो हमें उसको कितना एक्सेप्ट करना है। आपको पोस्टपोनमेंट की एनर्जी चार, आपका जीवन का सारा संघर्ष ही ये है कि लोग मुझे बुरा कहते हैं, लोग मेरे बारे में बुरा बोलते हैं। तो आप मुझे ये बताइए कि जब से आपने ये चीज़ सुननी, सोचनी, जाननी शुरू की है, क्या इससे कोई फ़र्क पड़ा है? क्या आपकी लाइफ में कोई भी चीज़ ऐसी घटना घटी है जिससे आपको ये फ़र्क पड़ा हो कि इस इंसान ने भाई मुझे ये कहा और मेरी लाइफ में ये घटना घटी और इससे मुझे ये फ़र्क पड़ गया? पॉसिबल हुआ? नहीं हुआ ना। तो अगर आपकी लाइफ में किसी ने गलत किया, आपने उससे प्यार लग, रखा, लगाव रखा, आपने अपने जीवन में बहुत दर्द सहा, तो क्या उस दर्द को सहने से कुछ आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी आई, कुछ आपकी लाइफ में खुशियाँ आई, कुछ आपकी लाइफ में हैप्पीनेस आई? अगर नहीं आई तो इस दर्द को हील करना शुरू कीजिए, लोगों की बातों को अवॉइड करना शुरू कीजिए, जो लोग आपकी ऐसी लाइफ में हैं उनको हटाना शुरू कीजिए। आपको प्यार फिर जब कहीं से नहीं मिलता ना, तो आपको सेल्फ लव की एनर्जी में आ जाना चाहिए। और ऐसे लोगों के लिए आज एंजल माइकल क्या आपको गाइडेंस दे रहे हैं ये आप देखिए। आपको सेल्फ लव की एनर्जी में सबसे पहले आना पड़ेगा और आप जब सेल्फ लव की एनर्जी में आएंगे ना, तो ये चीज़ें आपकी लाइफ में आपको हैप्पीनेस देंगी, खुशियाँ देंगी। Voice of truth, awakening presence. और मैं एक और कोई भी कार्ड ले लेती हूँ यहाँ पे, एक कार्ड और लेते हैं। आर्क एंजल माइकल का ही कार्ड आ गया है। अब आप देखिए ये आपको क्या गाइड कर रहे हैं। सबसे पहले वॉइस ऑफ ट्रुथ, आप सच हैं, है ना, आपने कभी जीवन में गलत नहीं किया है, तो आपको सबसे पहले तो अपने लिए स्ट्रांग होके खड़ा रहना पड़ेगा। जो सच है वो आप एक ना बिना वजह का डर पाल के बैठ गए हैं कि भाई ये लोग और नाराज़ हो जाएंगे, ये लोग मेरे से और बातें नहीं करेंगे, मेरे जीवन में तो प्यार मिलेगा ही नहीं। लेकिन जैसे पहले की कहा पोस्टपोनमेंट्स की एनर्जी आई कि क्या पहले प्यार मिला, नहीं मिला ना, तो अब आपको जो सच है, जो आपको तनाव दे रहा है, जो आपके अंदर गिल्ट पैदा कर रहा है, जो आपके अंदर स्ट्रेस पैदा कर रहा है, सबसे पहले तो वो चीज़ आपको खुल के बोलनी पड़ेगी। दूसरा, अवेकनिंग प्रेजेंस। देखिए जब कोई इंसान बहुत ज़्यादा दर्द सह लेता है ना और उस चीज़ पे वो रिएक्ट नहीं कर रहा होता, तो उसके अंदर दो ही चीज़ें हो जाती हैं, या तो वो परमात्मा से मिल जाता है या वो बिल्कुल दुष्ट हो जाता है। तो यहाँ पे आप कहीं ना कहीं परमात्मा से मिल गए हैं, universe आपके साथ है। आर्क एंजल माइकल खुद से आ रहे हैं, ट्रस्टिंग हेवन, यानी कि आप बिल्कुल सेफ हैं, कोई आपसे प्यार करे ना करे। मैंने इसीलिए कहा पहले सेल्फ लव की एनर्जी में आइए, पहले आप तो अपने आप से प्यार करना शुरू कीजिए, पहले आप तो अपनी रिस्पेक्ट करना शुरू कीजिए। आप अपने आपको अगर नहीं हो रहा है तो आप अपने आप को universe के प्रति सरेंडर कीजिए। जितना आप लोगों के पीछे भाग रहे हैं, जितना आप लोगों की एनर्जी के पीछे भाग रहे हैं, उतना आप अपने आप के पीछे भागिए, अपनी एनर्जीज़ के पीछे भागिए और फिर देखिए जीवन में कैसे चमत्कार होने शुरू हो जाते हैं। और वो चमत्कार डेफिनेटली आपको ग्रो करेंगे, आपकी लाइफ में आगे बढ़ाएंगे और आप हमेशा अपने जीवन में हैप्पी पाएंगे। अब जब आप अपने आप से प्यार नहीं करेंगे, आप खुद ही डाउन रहेंगे, खुद ही लो फील करेंगे, तो खुद आप कभी भी कोई भी इंसान आपके जीवन में हेल्प नहीं करने आने वाला है। आपको खुद ही खड़ा होना पड़ेगा। और ये हर इंसान की बात है, मैं किसी पर्टिकुलर एक उसकी बात नहीं कर रही, मैं हर एक इंसान की बात कर रही हूँ। जब तक आप अपने लिए नहीं खड़ा होंगे ना, दूसरे आपको दबाएंगे, दूसरे आपके लिए नेगेटिव बोलेंगे, दूसरे आपकी लाइफ में नेगेटिविटी फैलाएंगे, लेकिन आपको अपने लिए खुद खड़ा होना पड़ेगा, आपको अपनी लाइफ में खुद आगे बढ़ना पड़ेगा, आपको अपनी लाइफ में खुद से पॉजिटिविटी लानी पड़ेगी। आपसे कोई प्यार करे ना करे, लोग आपके पीठ पीछे कितने ही खंजर घोंपे, आप अपने आप से प्यार करना शुरू कीजिए, क्योंकि universe ने आपको यहाँ सिर्फ दुखी रहने के लिए नहीं भेजा है, सिर्फ नेगेटिव रहने के लिए नहीं भेजा है। आपको सच्चा प्यार मिलेगा, लेकिन तब मिलेगा जब आप अपने आप को समझना शुरू करेंगे। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। God bless you.